नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर एग्जाम्स में। दोस्तों, इस वीडियो में topic wise current affair देखेंगे, जिसमें शामिल है नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी index, global gender gap index 2023, ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2023। इन सभी टॉपिक को जो हम लोग डिटेल से कवर करेंगे इस वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, UPPCS pre, BPSC, MPPCS सहित कई पेड कोर्स चल रहे हैं हमारे। अगर आप हमारा कोई पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये दो नंबर दिए गए हैं, यहाँ पे आप कॉल या व्हाट्सअप करके पेड ग्रुप की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला टॉपिक। पहला टॉपिक है हमारा निर्यात तैयारी index 2022। इसे जो है नीति आयोग द्वारा 17 जुलाई 2023 को जारी किया गया, नीति आयोग द्वारा। और यह जो है भारत के राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के लिए निर्यात तैयारी index तैयार करता है नीति आयोग। और यह इसका जो है तीसरा संस्करण था, तीसरा संस्करण था जो 17 जुलाई 2023 को जारी किया गया। इसमें जो है राज्यों का जो मूल्यांकन किया जाता है उसके लिए चार स्तंभ निर्धारित किए गए हैं। एक तो आपका नीति है, व्यावसायिक परिवेश है, तीसरा जो है निर्यात इकोसिस्टम है, और चौथा जो है निर्यात प्रदर्शन है। ये चार स्तंभ हैं मूल्यांकन की। तो इसमें जो है जो शीर्ष राज्य हैं इस index में वो तटीय राज्य हैं। उनमें जो है सबसे पहले जो शीर्ष स्थान पर है वह तमिलनाडु है, दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र है, तीसरे स्थान पर कर्नाटक है, चौथे स्थान पर जो है यह गुजरात है। यह जो है राज्य, चारों राज्य सभी श्रेणियों में जो है शीर्ष स्थान पर हैं देश में। तो इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटक और गुजरात, ये चार राज्य जो हैं जो शीर्ष है, और ये सभी जो है तटीय राज्य हैं चारों। भूमि से घिरे राज्यों में जो है हरियाणा शीर्ष पर है, इसके बाद जो है तेलंगाना है, तीसरे स्थान पर आपका उत्तर प्रदेश है, चौथे पंजाब है, मध्य प्रदेश पांचवें स्थान पर है, छठे स्थान पर जो है राजस्थान है। हिमालयी क्षेत्रों में उत्तराखंड जो है वह शीर्ष स्थान पर है, इसके बाद जो है हिमाचल प्रदेश है। केंद्र शासित प्रदेशों और छोटे राज्यों में की श्रेणी में जो है गोवा पहला स्थान है, गोवा का जो है पहला स्थान मिला है। इसके बाद जो है जम्मू कश्मीर है, दिल्ली है और अंडमान निकोबार है और लद्दाख है। इन राज्यों को जो है स्थान मिला है निर्यात तैयारी index 2022 में, जो जारी किया गया है 17 जुलाई 2023 को। एक बार फिर से देख लेते हैं हम लोग, तटीय राज्य जो है वो पूरे देश में शीर्ष स्थान पर हैं, चार, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात, ये जो शीर्ष राज्य हैं। और भूमि से घिरे राज्यों की श्रेणी में जो है वह हरियाणा शीर्ष पर है, तेलंगाना दूसरे स्थान पर, उत्तर प्रदेश जो है तीसरे स्थान पर है, उत्तर प्रदेश अपना तीसरे स्थान पर है, पंजाब जो है चौ-, चौथे स्थान पर है। हिमालयी क्षेत्रों की बात करें तो इसमें जो है उत्तराखंड शीर्ष स्थान पर है, हिमाचल प्रदेश दूसरे स्थान पर है। अगला टॉपिक देखते हैं हम लोग, ग्लोबल जेंडर गैप index 2023, इसे जारी करता है विश्व आर्थिक मंच और यह इसका जो है सत्रहवां संस्करण था। 2023 का जो संस्करण है वह सत्रहवां संस्करण है। बात करते हैं विश्व आर्थिक मंच की, तो इसकी जो स्थापना हुई थी वह 1971 में हुई थी और इसका जो मुख्यालय है वह स्विट्जरलैंड में है। स्विट्जरलैंड में जो है इसका मुख्यालय है। इसकी स्थापना जो है 1971 में हुई थी और इस index को तैयार करने के लिए जो है वह चार आयामों का मूल्यांकन किया जाता है। चार आयाम कौन-कौन से हैं? आर्थिक भागीदारी और अवसर, शिक्षा का अवसर, स्वास्थ्य एवं उत्तरजीविता और राजनीतिक सशक्तिकरण। ये चार आयाम हैं जिनका मूल्यांकन किया जाता है इस index को तैयार करने के लिए। और इस index को तैयार में जो शामिल देश हैं, कुल 146 देश शामिल है। इसमें 146 देशों का मूल्यांकन किया गया है और इसमें जो शीर्ष स्थान जो मिला है वह आइसलैंड को मिला है। पहले स्थान पर आइसलैंड है, दूसरे स्थान पर नॉर्वे है, तीसरे स्थान पर फिनलैंड है, चौथे पर स्वीडन है। ये जो है शीर्ष के चार देश हैं। और भारत की जो ranking है 146 देशों में वह एक सौ सत्ताईस, सत्ताईसवें स्थान पर भारत है और 2022 में 135वें स्थान पर था भारत। एक सौ सत्ताईसवें में एक सौ, दो हज़ार तेईस में जो है, दो हज़ार तेईस में एक सौ सत्ताईसवें स्थान पर है और 2022 में जो है 135वें स्थान पर था। इस index में भारत के पड़ोसी देशों को देख लेते हैं। इनमें जो बांग्लादेश की जो ranking बेहतर है, उनसठवीं ranking है, चीन की 107वीं है, नेपाल की 116वीं है, भूटान की 103वीं है और श्रीलंका जो है 115वीं है, पाकिस्तान जो है 142वें स्थान पर है इस ranking में। तो भारत की जो ranking है वह 127वां है, स्थान जो है भारत का 127वां है और शीर्ष स्थान जो है वह आइसलैंड का है। उसके बाद जो है नॉर्वे, फिनलैंड, स्वीडन, इन देशों का स्थान है। अगला टॉपिक हम लोग देख लेते हैं। अगला टॉपिक है हमारा ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2023।
एनर्जी ट्रांजिशन सूचकांक, एनर्जी ट्रांजिशन सूचकांक 2023 है और इसे जो जारी करता है वह विश्व आर्थिक मंच। इसमें जो है 120 देशों का अध्ययन किया गया है और इसमें जो है शीर्ष स्थान पर स्वीडन है, इसके बाद डेनमार्क, नॉर्वे, फिनलैंड और स्विट्जरलैंड, ये पांच जो है शीर्ष देश हैं। पांच शीर्ष देश हैं। पहले पर स्वीडन है, दूसरे पर डेनमार्क, तीसरे पर नॉर्वे, चौथे पर फिनलैंड और स्विट्जरलैंड जो है वह पांचवें स्थान पर है। भारत की जो ranking है वह सड़सठवीं है। भारत जो है सड़सठवें स्थान पर है इस सूचकांक में। आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा। अगला टॉपिक है हमारा वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम index 2023। इसे जारी करता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, इसे जारी करता है और इसमें जो है कुल 180 देशों का मूल्यांकन किया गया है, सर्वे किया गया है और इसमें जो है भारत 11 पायदान की गिरावट दर्ज की गई है 2023 के ranking में और भारत जो है एक सौ इकसठवें स्थान पर आ गया है, जबकि 2022 में जो है 2022 में भारत 150वें स्थान पर था 180 देशों के बीच। और शीर्ष स्थान जो है, शीर्ष स्थान जो है वह नॉर्वे, आयरलैंड, डेनमार्क, ये जो है सबसे बेहतर प्रदर्शन करने वाले शीर्ष के तीन देश हैं। और निचले से जो निचले स्तर पे है, निचले पायदान पर हैं वियतनाम, वियतनाम, चीन, उत्तर कोरिया, ये जो है देश सबसे निचले पायदान पर हैं। इस index में कितने देशों का मूल्यांकन किया गया है? 180 देशों का। भारत की जो ranking है वह 161वीं है। भारत में प्रेस की हालत क्या है आप लोग इस ranking से देख सकते हैं। शीर्ष पे जो है नॉर्वे, आयरलैंड, डेनमार्क है और सबसे खराब जो ranking है वियतनाम की, चीन की और उत्तर कोरिया, ये जो तीनों देश जो है सबसे निचले पायदान पर है। दोस्तों आज की वीडियो समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।